नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने YouTube channel electrical crackers के अंदर। अभी मैंने दो तीन दो तीन हफ़्ते पहले एक वीडियो बनाई थी और वही सच साबित हुई। मैंने क्या बोला था, NHPC je की vacancy जून फ़र्स्ट वीक में आ जाएगी और दोस्तों NHPC je की vacancy आ गई है। कितनी खुशी की बात है। और दोस्तों NHPC je की vacancy आ चुकी है और जल्द ही इसका नोटिफिकेशन आपको रिलीज हो जाएगा, या तो आज या तो कल या तो परसों में, ठीक है। NHPC जे जेई इलेक्ट्रिकल की vacancy बिल्कुल आ चुकी है और देखा मेरा एक्यूरेट होता है हमेशा जो भी मैं बोलता हूँ, और वो हुआ। मैंने क्या बोला था, जून के फ़र्स्ट वीक में आएगी और जून के फ़र्स्ट वीक में ही NHPC je की vacancy आ गई है। तो एक और एग्जाम आपके सामने आ चुका है, ठीक है। तो डीएफसीसीआईएल से ज्यादा आप फोकस एनएचपीसी पे करिए क्योंकि एक कोर इलेक्ट्रिकल जॉब है। एनएचपीसी के अंदर आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में पोस्टिंग होगी, वहाँ पे आपको स्विच यार्ड मिल सकता है, आपको कंट्रोल रूम मिल सकता है और इलेक्ट्रिकल का सीखने के लिए बहुत कुछ है। आपको पता है इलेक्ट्रिकल का ऑक्सिलरीज वहाँ पे होती हैं, ठीक है। आपको ट्रांसफार्मर के बारे में जानने को मिलेगा, स्विच यार्ड होता है बहुत अच्छा, ठीक है। और आजकल तो एनएचपीसी के गैस इंसुलेटेड स्विच यार्ड भी हो गए हैं, एसएफ सिक्स ब्रेकर्स वगैरह काफी कुछ देखने को आपको मिलेगा अगर आप ये एग्जाम क्लियर कर देते हैं। पहाड़, पहाड़ों की हसी वादियों में रहने का मौका मिलेगा, ठीक है, because it's a hydro electric power project and it is situated in, uh, <clears throat> क्या बोलते हैं, uh, uh, इन हिली एरियाज। इसी के साथ साथ एक और खबर, Tehri hydro electric power corporation limited TSDCIL जिसको बोलते हैं, उसने उत्तराखंड और यूपी के लिए हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के लिए भी vacancy निकाली है। सो टीएसडीसी और एनएचपीसी आ चुके हैं। एक और तगड़ी खबर, एक और तगड़ी खबर जो सिर्फ मैं ही बता रहा हूं यूट्यूब चैनल पे और कोई नहीं बताएगा। एनएचपीसी और टीएसडीसी का एक कॉमन एग्जाम होएगा, यानी कि अगर आपको जो एनएचडीसी और टीएसडीसी का जो एग्जाम पैटर्न है वो बिल्कुल सेम रहेगा, ठीक है। एक सेकंड, ठीक है। तो एनएचपीसी और टीएसडीसी का जो एग्जाम पैटर्न है वो सेम है, यानी कि आप एनएचपीसी के लिए तैयारी कर लेते हैं तो आप टीएसडीसी भी निकाल देंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है और <clears throat> तो आपको तैयारी करनी है और तैयारी कभी भी वेस्ट नहीं जाती। मैंने फुल वेव रेक्टिफायर आज पढ़ाया था, आपको देखना चाहिए वो लेक्चर। यार मेरे लेक्चर भी देखा करो, भले ही आपने थ्योरी किसी और चैनल से पढ़ ली ना, मेरे लेक्चर से और ज्यादा आपको कंटेंट जानने को मिलता है, आपको कंसेप्ट क्लियर होता है उससे। आप मेरे थ्योरी लेक्चर भी देखो और एमसीक्यू तो मैं करा ही रहा हूँ, ठीक है। एमसीक्यू में अब मैं सर्किट ब्रेकर्स के क्वेश्चन कराऊँगा, ठीक है। तो एमसीक्यू भी आएँगे अभी, ठीक है। और इसके बाद ट्रांजिस्टर स्टार्ट होएगा, ठीक है। तो एनएचपीसी के लिए जो मैं एमसीक्यू कराऊँगा ना वही पेपर में आएँगे, देख लेना। अगर आपने मेरे सॉल्व कर लिया ना सारे के सारे, NHPC ssc je के एग्जाम को फॉलो करता है, बिल्कुल सिंपल पेपर आता है। पिछली बार चार नंबर से रहा था मैं और इस बार उन चार नंबर की भरपाई कर दूँगा मैं। एनएचपीसी क्वालिफाई करने की मैं कोशिश करूँगा। उसके बाद जब एनएचपीसी में निकल जाऊँगा तो वहाँ जाके भी आपको गाइड करूँगा, ठीक है। क्योंकि एनएचपीसी की जॉब बहुत ही रिलैक्सफुल जॉब है, शिफ्ट में काम होता है वहाँ पे, और शिफ्ट के बाद कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि जनरेशन की जॉब जो होती है one of the best job होती है। इसी तरह टीएसडीसी की भी जो जॉब है वो भी बहुत अच्छी है, that is a generation job and उसके अंदर बस मस्त एकदम आठ घंटे की शिफ्ट की रिलैक्स, ठीक है। सो भरिए यार इसको, एनएचपीसी भरिए, विशाल यादव जी को भी भरना चाहिए एनएचपीसी, और प्रदीप सिंह बिष्ट जी को भी भरना चाहिए, क्योंकि इसमें लखनऊ सेंटर भी है, ठीक है ना। तो टेस्ट सेंटर के लिए आपको इतना दूर जाने की जरूरत नहीं है, टेस्ट सेंटर इसके ऑल ओवर इंडिया होता है। टीएसडीसी भी भरना चाहिए, ठीक है, तो टीएसडीसी भी आप भर सकते हैं। And this is a good news, ठीक है। तो इस टाइम कौन कौन से एग्जाम है हमारे सामने? एक तो डीएफसीसीआईएल है, डीएफसीसीआईएल की फीस बहुत ज्यादा है, हर कोई भर नहीं सकता उसको, बट डीएफसीसीआईएल है, एनएचपीसी है, टीएसडीसी है एंड that's all, ठीक है। तो एनएचपीसी की vacancy आ चुकी है, पावर ग्रिड का एग्जाम हो चुका है, और उसके बाद यूकेपीसीएस की कोई शायद वहां जो री एग्जाम होना है उसका शायद नोटिफिकेशन आएगा कुछ टाइम बाद। एंड the main thing जो याद रखनी है, इसके बाद जब सब ये एग्जाम हो जाएंगे then father of all JE exams भी होएगा सितंबर में। लेकिन father of all JE exam जिसको बोला जाता है यूपीपीसीएल जेई, उसमें थोड़ा सा इस बार संकोच है कि नोटिफिकेशन में क्या बीटेक स्टूडेंट्स का हेर फेर होएगा या नहीं, वहां थोड़ा सा ऑब्जेक्टिंग है, लेकिन ऐसा होएगा नहीं, ऐसा डिप्लोमा संघ होने नहीं देगा, because diploma संघ के पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। जैसे प्रेजेंट टाइम में एनएचपीसी की vacancy में आप देख रहे होंगे कि बीटेक रफू चक्कर है, टीएसडीसी में भी बीटेक को रफू चक्कर किया हुआ है, ठीक है। तो टीएसडीसी में बीटेक बाहर है, एनएचपीसी में बीटेक बाहर है, तो यूपीपीसीएल में भी मुझे लग रहा है कि बाहर होएगा, और अगर अंदर भी होएगा तो भी उसको बाहर करने की कोशिश डिप्लोमा संघ जरूर करेगा, because JEE JEE ही है रहेगा। एंड आप अच्छे से तैयारी करिए। एनएचपीसी में आपको अपनी फीलिंग आएगी जैसे पावर ग्रिड में आती है, because diploma holders he allowed है, टीएसडीसी में भी डिप्लोमा होल्डर्स ही अलाउड है, ठीक है। और यूपीपीसीएल जिस पे दाग लगा हुआ है प्रेजेंट टाइम में कि कुछ वहां होने वाला है, तो वहां भी ऐसा ना होए भविष्य में, वो भी डिप्लोमा होल्डर्स की vacancy रहे, क्योंकि यार यही तो थोड़े थोड़े डिपार्टमेंट होते हैं जहाँ पे डिप्लोमा होल्डर को मौका मिलता है। आरआरबी जेई, डीएफसीसीआईएल, ssc je, इनमें तो ज़्यादातर बीटेक स्टूडेंट्स ही बाजी मारते हैं, ठीक है। डिप्लोमा होल्डर का बहुत कम चांस मिलता है, लेकिन NHPC is for diploma holders and diploma holders को इसके लिए अच्छी तैयारी करनी चाहिए। मैं आपका सपोर्ट करूंगा एनएचपीसी की तैयारी में। मेरा रेक्टिफायर का लेक्चर आ चुका है, उसे देखिए, इसके बाद ट्रांजिस्टर का आएगा, और इसके बाद एमसीक्यू में ब्रेकर्स पे लेके आऊँगा, वो आपको पढ़ाऊँगा, पावर सिस्टम के सारे एमसीक्यूज मैं करा दूँगा। अगर आप मेरे एमसीक्यूज, और मैंने आपको पहले भी बोला था, कोई भी आपको जेई का एग्जाम निकालना है तो आप एक्सेसिव स्टडी मटेरियल के पीछे ना भागे, और उसी की वजह से आपका खराब होता है। पावर ग्रिड का एग्जाम भी आपका इसीलिए खराब हुआ है। इस बार पावर ग्रिड में बच्चों का परफॉर्मेंस इतना वीक हुआ है, इतना खराब हुआ है, इसी की वजह से हुआ है कि पेपर जो था वो ठीक ठाक था, एक्सेसिव स्टडी मटेरियल की वजह से। यहाँ से भी पढ़ लो, वहाँ से भी पढ़ लो, पेपर में क्या आया, क्या आया, बेसिक इलेक्ट्रिकल आया, एचवीडीसी आया, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स आया, ठीक है ना, और थोड़ा बहुत सिंपल वाला इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत कम था, लेकिन ज्यादातर कोर से ही था, मशीन्स के थोड़े घुमाए फिराए क्वेश्चन थे, ठीक है ना। तो क्या था, सेमेस्टर बुक से था, और साथ साथ में सिंपल अगर आप यूथ भी प्रैक्टिस करते हैं ना यार, मैं ये बोल रहा हूं, आप प्रॉपर यूथ लगा जो, साथ में कोई एक दो चैनल एमसीक्यू का फॉलो कर लो, या तो मेरा कर लो या किसी और का कर लो, ठीक है, और उसी पे स्ट्रिक्ट होके पेपर दो, ठीक है। एक बुक, दस दस बुक्स को भी करने से बढ़िया एक बुक को कई बार लगा दो, यूथ है ना, उसी को कई बार सॉल्व कर लो। कई बच्चे बोल रहे हैं यार जेबी गुप्ता के क्या छांट छांट के करें, मैं कह रहा हूँ जेबी गुप्ता भी करने की आपको जरूरत नहीं है, यूथ आप लगा जाओ। यूथ लगाने के बाद, यूथ अगर आप लगा लेते हो, ठीक है, या फिर कोई भी आर के राजपूत भी आप लगा लेते हो बुक, कोई सी भी बुक आप लगा लेते हो, तो उसको बार बार आप रिवाइज करें। कोई दो बुक ले लीजिए, उनको बार बार आप रिवाइज करते जाइए, साथ में सेमेस्टर की बुक पढ़ जाइए, और कोई एक या दो यूट्यूब चैनल एमसीक्यू का फॉलो कर लीजिए, एमसीक्यू के आपका हंड्रेड परसेंट एग्जाम निकलने वाला है, ठीक है। एक्सेसिव स्टडी मटेरियल आपको डुबाएगा, जैसे पावर ग्रिड में भी डुबाया था बच्चों को, इधर उधर उधर से पढ़ लिया, ठीक है, और फिर बाद में रिवाइज नहीं हो पाया, तो वही बात बात होती है। हमेशा देख लेना, कम पढ़ने वाला बच्चा और कंसाइज स्टडी मटेरियल पढ़ने वाला बच्चा दूसरों को पछाड़ देता है हमेशा, भले ही वो कम कम आवर्स तैयारी करके गया हो, ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि भाई सेवनटीन आवर्स पढ़िए, इतना पढ़िए, कोई रोबोट नहीं हो आप, ठीक है। सो आपको concise study material concise study material से पढ़ना है, ठीक है। एक ही बुक को बार बार रिवाइज करना है and you will be in any PSU, ठीक है, आप क्लियर कर जाओगे, ठीक है। तो thank you, have a nice day. NHPC की वैकेंसी आ चुकी है, मेरा रेक्टिफायर के जाके लेक्चर देख लो, फुल वेव रेक्टिफायर का, उसके बाद ट्रांजिस्टर आएगा, और सर्किट ब्रेकर के क्वेश्चन शाम को आएँगे आज। टैगलाइन लिख दूँगा यूपीपीसीएल, NHPC, यूकेपीसीएस, ठीक है, इनके और टीएसडीसी, इनके लिए आएँगे ब्रेकर्स के एमसीक्यू, ठीक है, सर्किट ब्रेकर के आएँगे आज, तो रेडी रहना, ठीक है। तो और चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट करो यार, 400 सब्सक्राइबर हो जाएँगे तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो तैयारी करते रहिए, thank you.